हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल इन्वेस्टमेंट के बाजार पर। दोस्तों RCF और nfl दोनों वीडियो, दोनों शेयर्स को इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या तेज़ी आपको आती हुई देखने को मिलेगी इन काउंटर्स में, क्या अच्छे दिन शुरू होते हुए देखने को मिले, सब जानकारी जो है वो आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगी। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स अगर अपन देखेंगे आज मार्केट की क्या हाल रहे, तो मार्केट में डेफिनेटली आज एक शॉर्ट कवरिंग आती हुई देखने को मिली है। निफ्टी फिर से दोस्तों 18,000 के ऊपर आपको निकलता हुआ देखने को मिल रहा है। बैंक निफ्टी भी लगभग दोस्तों 82 पॉइंट्स ऊपर क्लोजिंग देता हुआ देखने को मिला है। मिड कैप इंडेक्स, सबसे मेनली मिड कैप इंडेक्स में 190 पॉइंट्स की तेजी आपको आती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर अपन RCF और nfl की क्लोजिंग की बात करें तो RCF ने दोस्तों लगभग डेढ़ परसेंट ऊपर और nfl ने ढाई परसेंट ऊपर क्लोजिंग दी है। दो दिनों में, लास्ट दो दिनों में काउंटर्स ने शानदार अप मूवमेंट दिया और ये अप मूवमेंट दोस्तों आगे भी आपको जारी रहता हुआ देखने को मिलेगा। वहीं अगर अपन बात करें, अ, nfl के बावन हफ्तों के हाई की, तो करंटली 20% के करेक्शन पर आपको nfl का शेयर मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। फ्रॉम हाइज डेफिनेटली अभी 20% नीचे आपको ये शेयर कारोबार करता हुआ देखने को मिल रहा है। और अगर अपन अंडर परफॉर्मेंस की बात करें तो दोस्तों इस हफ्ते में, अ, nfl का जो शेयर है, nfl का जो शेयर है वो लगभग 8% आपको गिरता हुआ देखने को मिला है। एंड निफ्टी ने दोस्तों लगभग 0.33% की तेजी करी है इस महीने में। वहीं ब्लॉक डील्स की बात करें तो आज एक ब्लॉक डील इस काउंटर में होती हुई देखने को मिली है। एंड अगर अपन बात करें स्टॉक के इंट्राडे रेंज की तो तिरसठ रुपये का इंट्राडे लो एंड अड़सठ रुपये का इंट्राडे हाई। तो आप कह सकते हैं कि स्टॉक ने आज मिड रेंज में क्लोजिंग करी है और आप कल डेफिनेटली कल के लिए स्टॉक का यही मेजर रेजिस्टेंस रहने वाला है 68 का। एक बार अगर अड़सठ रुपये का लेवल शेयर क्रॉस कर देगा तो आपको शानदार ब्रेकआउट स्टॉक में देखने को मिल सकता है। वहीं अगर अपन स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो दस रुपए की कंपनी की फेस वैल्यू है, 17% का एवरेज डिलीवरी परसेंटेज और वॉल्यूम है 6 मिलियन के एवरेज। तो डेफिनेटली फाइनेंशियल्स कंपनी के लाजवाब है। ईपीएस सालाना तौर पर 200% ऊपर है, तो ये काफ़ी बढ़िया बात होती है किसी भी स्टॉक के लिए। वहीं अगर रेजिस्टेंस की बात करें तो मेजरली जो अभी हाई बनाया स्टॉक ने सड़सठ रुपये पचानवे पैसे, वो हाई मेजरली कारोबार करेगा। अगर मान लीजिए इंट्राडे में शेयर एक लेवल क्रॉस कर देगा तो इमीडिएटली आपको सत्तर रुपये तक के टारगेट nfl के स्टॉक में देखने को मिल जाएंगे। एंड फ्रेंड्स अब अगर RCF की बात करें तो RCF में एक सौ पंद्रह रुपये पिचहत्तर पैसे का आज इंट्राडे में हाई लगता हुआ देखने को मिला। क्लोजिंग एक रुपये नीचे स्टॉक ने करी है। क्लोजिंग डेफिनेटली वाकई में लाजवाब आती हुई देखने को मिली है स्टॉक की। एंड एक सौ पैंतालीस रुपये का इसका बावन हफ्तों का हाई है। अपने बावन हफ्तों के हाई के डेफिनेटली काफ़ी नीचे काउंटर ट्रेड कर रहा है। अप्रॉक्सीमेटली 21% के करेक्शन पर आपको, अ, RCF का शेयर मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। और ये जो शेयर है वो लास्ट एक महीने में साढ़े आठ परसेंट गिरता हुआ देखने को मिला है। और निफ्टी ने इस महीने लगभग 0.33% की तेजी करी है। आज के दिन एक ब्लॉक डील दोस्तों आपको RCF के स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। प्लस दोस्तों एक और खबर आई है, RCF पर दोस्तों ट्रेड स्पॉटलाइट आती हुई देखने को मिली और यहाँ पर यही कहा है कि स्टॉक ने काफ़ी तगड़ी गिरावट करी है और I think ये जो मानना है, जो आप कह सकते हैं सिक्योरिटीज़ का मानना है कि डेफिनेटली यहाँ से स्टॉक ने एक सौ पाँच रुपये का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना लिया है और R S I indicator stock R S I indicator ये शो कर रहा है कि स्टॉक ओवरसोल्ड जोन में भी ट्रेड कर रहा है और यहाँ से एक रिवर्सल का टारगेट आपको डेफिनेटली स्टॉक में देखने को मिल सकता है और इनिशियल टारगेट जो यहाँ पर दिया गया है वो एक सौ छब्बीस का दिया गया है। उसके बाद वन थर्टी नाइन तक के भी जोन्स आपको RCF के स्टॉक में विजिबल हो सकते हैं, ऐसा खबर आती हुई देखने को मिली है। वहीं अगर अपन अब बात करें दोस्तों स्टॉक के रेजिस्टेंस की, तो मेनली एक सौ बाईस रुपये एंड एक सौ सत्रह रुपये ये दोनों रेजिस्टेंस है मेनली स्टॉक के। कल, कल मान लीजिए अगर एक सौ सत्रह रुपये का लेवल शेयर तोड़ देगा तो वन ट्वेंटी तक के लेवल जो है वो आपको RCF के स्टॉक में डेफिनेटली विजिबल हो सकते हैं। सेंटीमेंट्स की बात करें तो दोस्तों एट्टी परसेंट लोग बुलिश है, ट्वेंटी परसेंट लोग बेरिश है, तो रिटेल सेंटीमीटर अप ट्रेंड का इशारा कर रहा है और मेरी यही सलाह है दोनों स्टॉक में दोस्तों बुलिश हूँ। यहाँ से डेफिनेटली दोस्तों मिनिमम टेन परसेंट तक की अपसाइड जो है वो आपको दोनों स्टॉक्स में देखने को मिलेगी और I think so RCF का जो शेयर है वो वन थर्टी को रीच करेगा और nfl का शेयर अप्रॉक्सीमेटली सेवेंटी से सेवेंटी फाइव तक के लेवल्स आपको आसानी से आने वाले दिनों में दिखा सकता है। दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thank you for watching this video.